Hello everyone, welcome to CLAT Adda 247। My name is Shikha Puri और लीगल एजुकेटर, और आज हम बात करने वाले हैं टाइम टेबल के बारे में। इतना बड़ा क्वेश्चन है ना ये, क्योंकि सब बच्चों का यही क्वेश्चन होता है कि मैम आखिरकार टाइम टेबल बनाए तो कैसे बनाए। ठीक है, हम इस सेशन में एक मैं किसी पर्टिकुलर एग्जाम के बारे में नहीं बात कर रही हूँ, हमारे जितने भी लॉ एंट्रेंस एग्जाम है ना, हम उन सब के बारे में बात करने जा रहे हैं कि एक तरह से एक प्रॉपर टाइम टेबल जो भी जिस भी सब्जेक्ट का होना चाहिए, सब्जेक्ट क्या जिस भी एग्जाम के लिए होना चाहिए वो कैसे होना चाहिए। ठीक है, तो टाइम टेबल के लिए सबसे बच्चे आपको इंपॉर्टेंट क्या रहता है कि आपकी अप्रोच कैसी है, व्हाट इज योर अप्रोच। तो अप्रोच के लिए हमें समझना पड़ेगा पॉइंट बाय पॉइंट कि किस तरह से हमें उसे लेकर चलना है। सबसे पहले तो आपको किसी भी पेपर की बच्चा आप तैयारी कर रहे हो, किसी भी एमसेट की कर रहे हो, आप सीयूटी की कर रहे हो, आप क्लैट की कर रहे हो, आपको सिलेबस सबसे पहले पता होना चाहिए। ये तो मैंडेटरी है। कुछ चीजें ऐसी होती है ना जो आपको बोलने से भी, मतलब एस, एस, अगर मैं बोलूंगी ना कि ये आपको पता है कि नहीं, तो ये मेरे लिए ही ऐसे हो जाएगा कि भाई इतना तो कम से कम आपको पता होना चाहिए। तो सिलेबस तो आपको बिल्कुल अच्छे से पता होना ही चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट चीज आ जाती है बच्चा पीवाईक्यूज। ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। आपने सिलेबस पूरा आपको पता चल गया कि ठीक है, अगर मैं कर रही हूँ एमसेट की तैयारी तो एमसेट में ये ये ये, ये मेरे पास क्या है सिलेबस है। अगर मैं सीयूटी की तैयारी कर रही हूँ तो इंग्लिश आता है, ये आता है, वो आता है। ठीक है, इस तरह से अलग अलग, जैसे हमें अब देखो सीयूटी में जैसे सिलेबस चेंज हुआ, लीगल अवेयरनेस इस बार आया, ट्रेड अवेयरनेस इस बार आया, ठीक है, तो न्यू चीजें आई, तो आपको सिलेबस इसलिए पता होना चाहिए, रटा हुआ होना चाहिए, पूरा प्रॉपर पता होना चाहिए। नहीं पता लगता है, नहीं बार बार याद रहता है, तो भैया एक सिलेबस की पीडीएफ निकालो और प्रिंट फॉर्म में अपने दीवार के आगे जहां पर भी पढ़ने बैठते हो सामने चिपका लो कि ये मेरा सिलेबस है। उसके बाद में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ये कुछ काम ऐसे हैं बच्चा जो आपको करने ही पड़ेंगे। ठीक है, आप बोलोगे कि मैम आप ही सब कुछ करवा दोगे, ऑब्वियसली करवा देंगे, लेकिन आपको उस वीडियो पे क्लिक तो करना पड़ेगा जहां पे पीवाईक्यू लिखा होगा, या फिर आपको कहीं से निकालने तो पड़ेंगे पीवाईक्यू। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अब निकालना, उसके बाद में शुरू कर देना कि उससे क्या पता लग जाता है कि किस तरह के हमारे पास क्वेश्चन आते हैं। तुम्हें सिलेबस पता है कि लॉ ऑफ टॉर्ट्स अगर कहीं पे आएगा, ठीक है, लीगल में अगर लॉ ऑफ टॉर्ट्स आएगा तो उसके किस तरह से क्वेश्चंस आते हैं, फंडामेंटल राइट्स कॉन्स्टिट्यूशन आता है तो किस तरह से क्वेश्चंस आते हैं। उसके बाद में आपको क्या करना है, थोड़ा एनालाइज करना है। ठीक है, अब देखो आपको पता लग गया सिलेबस का, आपको लग, ये भी पता चल गया कि किस तरह से क्वेश्चंस आते हैं। थोड़ी सी वीडियोस स्ट्रेटजी वाली अपनी वीडियोस एक बार देख लो। ठीक है, क्यों देखो, ताकि आपको ये पता हो। अब ये स्ट्रेटजी वाली वीडियोस आपके पास दो टाइप की वीडियोस होती हैं, आपके एजुकेटर्स भी स्ट्रेटजी वाली वीडियोस बनाते हैं, प्लस जो टॉपर वीडियोस होती हैं, ठीक है, टॉपर वीडियोस होती हैं वो भी आप देख सकते हो कि जो पुराने टॉपर्स थे उन्होंने किस तरह से ये एग्जाम क्रैक किया है, उनकी क्या क्या स्ट्रेटजीज थी। I am not telling you कि सेम वही चीज फॉलो करो, नो, बिकॉज हर एक बच्चे का अपना माइंडसेट होता है, हर एक बच्चे का एक हर एक सब्जेक्ट को कवर करने का अपना अपना एक टाइम वो लेता है, ठीक है। तो इसलिए बिल्कुल अंधा विश्वास भी नहीं करना है, लेकिन इतना पता होना चाहिए कि आखिरकार उस टॉपर ने किस तरह से गेम प्ले किया, क्या किया, एजुकेटर कोई बता रहा है तो किस तरह से बता रहा है, ठीक है। तो वो माइंडसेट पूरा आपको पता होना चाहिए कि उन्होंने ये चीज अपनाई थी, क्या पता उसमें से दो तीन चीजें मेरे को भी काम में आ जाए, आपके लिए तो विन विन सिचुएशन रहने वाली है। उसके बाद में हमें बनाना है प्लान, जो हम बात करने जा रहे हैं, और सबसे बड़ी बात उसके बाद उसको करना है एग्जीक्यूट। ये हमारी सबसे पहले तो अप्रोच होनी चाहिए। किसी भी एग्जाम की तैयारी करनी है तो स्मार्ट स्टडी करनी है। स्मार्ट स्टडी करने के लिए एक अप्रोच की होना, अप्रोच होना बहुत इंपॉर्टेंट है, जो हम इसके बारे में बात कर रहे हैं। अब नेक्स्ट, अब सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैंने प्लान की, की कि टाइम, आपको ये पता होना चाहिए कि मुझे ये एग्जाम कितने समय में क्रैक करना है। आज अगर जनवरी है तो मान लीजिए मेरा एग्जाम है मार्च में, मान लीजिए मेरा एग्जाम है मई में, मई में भी हमारा एग्जाम है, आपको पता है, मार्च में भी हमारा एग्जाम है, तो आपको पता है कि भाई इतना इतना टाइम मेरे पास है। मार्च के लिए मान लीजिए मुझे मेरे पास दो महीने, दो महीने का ही अभी तक टाइम लगाओ, ठीक है। मई के लिए लगा लो कि मेरे पास फोर मंथ्स अभी पड़े हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपके पास टाइम आपको पता होना चाहिए अपने एग्जाम का कि इतने समय, इतना समय मेरे पास पड़ा है। अब आपको उसके बाद क्या करना है, आपको टाइम तो किया आपने, टाइम को सेग्रीगेट करना है। अब आप बोलोगे मैम कि व्हाट इज दिस, ये सेग्रीगेट चीज क्या होती है? सेग्रीगेट मतलब मैंने जैसे तुम्हें बताया कि you now you know कि आपके पास तीन महीने, मान लो अभी हमारे पास कितने महीने हमारे एग्जाम को क्रैक करने के लिए, तीन महीने हमारे पास पड़े हैं। अब तीन महीने में से हमें सेग्रीगेट करने हैं दो पार्ट्स में, और वो किस पार्ट में होगा, एक होगा आपका रीडिंग एंड रिवाइज का पार्ट और दूसरा होगा सिर्फ और सिर्फ रिवीजन का पार्ट। कैसे? अब जब हमने बोला कि दो महीने हैं हमारे, ठीक है, टू मंथ्स अगर बचे हैं तो दो महीनों में से एक महीना और पंद्रह दिन या एक महीना दस दिन, one month plus ten days आपको देना है रीडिंग और रिवाइज वाली स्टेज पे, ठीक है, रीडिंग और रिवीजन वाली स्टेज पे। और बाकी के बचे बीस दिन, बीस दिन में वैसे ज्यादा कह रही हूं मैं, आप इसको पंद्रह दिन भी कर सकते हो, आप इसको बीस दिन भी कर सकते हो। तो बाकी के बचे दस दिन सिर्फ और सिर्फ आपको किसमें देना है, रिवीजन में ही देना है, ठीक है। ये हमें पता होना चाहिए। एक बार फिर से मैं आपके सामने लिख देती हूँ कि किस तरह से, कि मानो दो महीने हमारे पास बचे हैं, मतलब साठ दिन, साठ दिन में से एक महीना वन मंथ प्लस कितना डेज, ट्वेंटी डेज मुझे सिर्फ और सिर्फ रीडिंग एंड रिवीजन करनी है, और दस दिन मुझे सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करनी है, कुछ नया नहीं पढ़ना, जितना मैंने पढ़ा है उतना ही मुझे पढ़ना है। अब ये आपको पता लग गया।
अब देखिए, अब आपको टाइम भी पता लग गया कि इतना टाइम मेरे पास है, आपने सेग्रीगेट भी कर दिया कि इतना अब आपके पास रीडिंग और रिवीजन के लिए कितना समय बचा, ये बचा। अब इसको काउंट नहीं करना है, टेन डेज को आपको बिल्कुल छेड़ना ही नहीं है, भूल जाओ कि वो आपके पास थे भी। तो कितना समय बचा, एक महीना बीस दिन आपके पास बचे। अब हमें किस तरह से आगे करना है। Now the main situation, main चीज अब आपकी अराइज होती है कि आपको day one, day two, day three अब इस तरह से प्रॉपर प्लान बनाना है। मानो हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर रहे हैं, लॉ की बात कर रहे हैं। अब एक कॉन्स्टिट्यूशन आपको पता है कि ऐसा सब्जेक्ट है बच्चा जो हर एक एग्जाम में आएगा ही आएगा, कॉन्स्टिट्यूशंस के टॉपिक आते ही आते हैं। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को अगर आप पढ़ना स्टार्ट करते हैं, ठीक है, तो मानो डे वन के लिए, डे टू के लिए और डे थ्री के लिए आपने तीनों दिन के लिए क्या बना दिया कि मुझे कॉन्स्टिट्यूशन में से फंडामेंटल राइट्स जो हैं इन तीन दिन में कवर करने हैं। अब एक बात याद रखना, हमारे पास कितने हैं, टाइम कितना है, टू मंथ्स ट्वेंटी डेज। अब टू मंथ्स ट्वेंटी डेज में आपको पता होना चाहिए आपके सब्जेक्ट्स जो हैं वो कितने हैं, ठीक है। आपको सब्जेक्ट्स के, क्योंकि हमने सबसे पहले सिलेबस देखा था तो सिलेबस हमें प्रॉपर पता है। अब सब्जेक्ट्स हमें पता है, सब्जेक्ट्स के हमें टॉपिक्स पता है, हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख लिए हैं, तो हमें यह भी पता है कि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कौन से हैं, ठीक है। तो अब हमें यह पता है कि किस टॉपिक को हमें कितने दिन देने की जरूरत है, ठीक है। तो उसी हिसाब से हमने ये देख लिया कि फंडामेंटल राइट जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको हम तीन दिन दे देते हैं। अब तीन दिन कैसे मैम, पूरा का पूरा तीन दिन? नहीं बच्चा, सिर्फ आपका लीगल ही नहीं आता, आपकी इंग्लिश भी आती है, किसी आपके सब्जेक्ट, किसी एग्जाम में मैथ्स भी आ रही है, कंप्यूटर साइंस भी सीयूटी में आ रहा है, तो ये सब भी तो करना है। तो आपने फंडामेंटल राइट्स को अपने दिन में मानो दो घंटे ही दे रहे हो, टू आवर्स, पूरा का पूरा दिन नहीं दे रहे हो। ये मैं ये नहीं कह रही कि पूरा दिन दे रहे हो, आप सिर्फ दो घंटे दे रहे हो, अपनी अपनी सहूलियत के हिसाब से। मैं बार बार कह रही हूं, अपने अपने सहूलियत, अपने अपने माइंड फ्रेम के हिसाब से टाइम देना है। अब ऐसे ही दो घंटे फंडामेंटल राइट्स के लिए हो गए, दो घंटे आपने लॉजिकल रीजनिंग के पजल्स के लिए दे दिए, ठीक है, दो घंटे आपने कंप्यूटर साइंस में कोई पर्टिकुलर टॉपिक होगा उसके लिए दे दिए, और दो घंटे आपने इंग्लिश की वोकैब के लिए दे दिए, इस तरह से, और दो घंटे आपने किसके लिए दे दिए, करंट अफेयर के लिए दे दिए, ठीक है। अब इन सब में आपको पता है कि मैंने दो घंटे day one fundamental right cover कर रही हूं, पजल्स कवर कर रही हूं, ठीक है। दो घंटे मैंने वोकैब के लिए दिए हैं, दो घंटे मैंने करंट अफेयर में पर्टिकुलर टॉपिक के लिए दिए हैं। तो इससे आपकी कोई ब्लाइंड स्टडी नहीं हो रही है। व्हाट इज ब्लाइंड स्टडी? कि आप कहीं से भी कुछ भी उठा के नहीं पढ़ रहे हो, आपको पता है कि मेरे कौन कौन से टॉपिक कितने कितने दिनों में कवर होने वाले हैं। आपने पहले ही अपना पूरा फ्रेम बना चुका है कि तीन दिन में मेरा फंडामेंटल राइट, उसके बाद में प्रेसिडेंशियल ड्यूटी स्टार्ट कर देते हैं। तो ये सब कुछ आपको पता है। लॉजिकल रीजनिंग के आपने दो दिन के लिए अपने पजल्स रखा है, उसके बाद में डिस्टेंस एंड डायरेक्शन कर लेंगे। आपको पता है दो दिन के लिए वोकैब रखा है, उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक करेंगे। तो इस तरह से आपके आपको भी अच्छा लगेगा जब आपकी पूरी शीट जो आपका सिलेबस होगा उसमें से चीजें क्या होती रहेंगी, टिक मार्क होती रहेंगी। सबसे बढ़िया चीज क्या होगी बेटा कि मानो ये देखो आपने लिखा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल राइट, तो जब फंडामेंटल राइट में ना आपका फंडामेंटल राइट में ये जो पार्ट है फंडामेंटल राइट खत्म हो जाएगा ना, तब आपको बहुत अच्छा लगेगा। दो दिन में आपका फंडामेंटल राइट जो है खत्म हो गया, तीन दिन में खत्म हो गया, तो आपको बहुत अच्छा लगेगा और आपको पता भी चलता रहेगा आपने क्या क्या कवर कर लिया। अब ये था एक तरह से आपने डे वाइज जो आपने बनाया है। मैम ठीक है, फिर पढ़ते ही रहेंगे, तो आपने तो बोला था रिवीजन भी करना है, तो रिवीजन कैसे करेंगे? एवरी वीकेंड। वैसे तो जो आपने दिन में पढ़ा वो आपको एंड में, in the end of the day आपने सब चीजें देखनी है एक बार कि हाँ अच्छा मैंने आज ये पढ़ा है, अच्छा मैंने आज ये पढ़ा है, ये पढ़ा है, ये पढ़ा है, आपने सब कुछ देखना है। लेकिन वीकेंड पे आपको क्या करना है बेटा, वीकेंड्स हमारे किसके लिए होते हैं? मॉक्स के लिए होते हैं, ठीक है। वीकेंड होते ही हमारे किसके लिए है? मॉक्स के लिए होते हैं। मॉक्स मतलब आपकी चीजें क्या हो रही हैं, रिवाइज हो रही है, ठीक है। तो पहले और मॉक ऐसा तो है नहीं कि आपका तीन तीन घंटा मॉक चलेगा, दो घंटा आपका मॉक चलेगा। तो दो घंटे अगर आप मॉक कर रहे हो तो बाकी का संडे क्या करोगे, खत्म कर दोगे क्या, ऐसे ही बहा दोगे? नहीं, बाकी के संडे में हम ये देखेंगे कि हमने पूरे हफ्ते में क्या क्या पढ़ा। मैंने तीन दिन के लिए फंडामेंटल राइट पढ़ा था, मैंने लॉजिकल रीजनिंग का ये पढ़ा था, तो उस टाइम उसको रिविजन कीजिए। चार घंटे संडे को इतना भी ज्यादा वो मत रखना कि भाई एग्जॉस्ट ही हो जाओ। संडे के दिन के लिए थोड़ा घूमने फिरने भी जाना, सब कुछ करना, ऐसा टाइम टेबल बनाना है। मैंने ये बार बार चीज में बोलती हूँ बच्चों को कि टाइम टेबल होना चाहिए एक रियलिस्टिक टाइम टेबल, ठीक है। ऐसा टाइम टेबल नहीं बनाना है कि आपने दिन में बारह घंटे की स्टडी को शेड्यूल कर दिया, प्लीज ऐसा मत कर देना। अपने लिए टाइम भी निकालना, थोड़ी योगा के लिए, वॉक के लिए, पेरेंट्स के लिए टाइम, खाने के लिए टाइम, इन सब के लिए टाइम निकालना। दिन में चौबीस घंटे होते हैं, उसमें से आप आठ घंटे की नींद को हटा दो, आठ घंटे आप साइड कर दो। उसके बाद भी हम अपने पेरेंट्स के लिए, सबके लिए भी कुछ पांच कर घंटे साइड में कर दो। जितने घंटे बचे हैं उतने घंटों में फिर हमें ये अपना पढ़ाई का शेड्यूल रखना है, ठीक है। एग्जॉस्ट भी नहीं होना है और आराम से, बहुत आराम से चीजें हो जाती हैं बच्चा, ठीक है। तो ये है रियलिस्टिक टाइम टेबल। एक रियलिस्टिक टाइम टेबल आपका उससे बनेगा। आपको अप, आपका पूरा जितना भी आपको बचा है ना टाइम, वो आपका कवर हो जाएगा। तो इस तरह से टाइम टेबल बनता है। जब भी टाइम टेबल बनता है, ऐसे ही टाइम टेबल बनना ही बन जाता कि भैया मैं इसमें ये करूंगा। अब हाँ, एक क्वेश्चन ये आता है कि मैम मान लीजिए फंडामेंटल राइट्स के लिए मैंने तीन दिन रखे थे, मे बी मेरे लिए तीन दिन फंडामेंटल राइट्स के लिए नहीं है, पूरे नहीं है, उससे ज्यादा टाइम लगता है मुझे, तो उसको कैरी फॉरवर्ड कर लीजिए। मतलब चौथा दिन भी आप उसके लिए लगा दीजिए। आपने लिखा है चौथा दिन में कोई और टॉपिक लिखा है कवर करने के लिए, लेकिन थोड़ा सा लगा दीजिए, ठीक है। लेकिन कोशिश करिएगा कि तीन दिन में आपका कवर हो जाए, और हो जाता है। रियलिस्टिक मैं क्यों बोल रही हूँ, तभी तो मैंने रियलिस्टिक बोला कि अपने पहले ही माइंड फ्रेम के अकॉर्डिंग कि इस टॉपिक में मुझे टाइम लग सकता है, तो मैंने इस टॉपिक को इतना समय देना है। क्या पता आप मैथ्स में वीक हो लेकिन आप करंट अफेयर में सही हो, करंट अफेयर में वीक हो लेकिन मैथ्स में अच्छे हो, लॉजिकल रीजनिंग में अच्छे हो। तो हर एक बच्चे को अपनी एक स्ट्रेंथ पता होती है, हर एक बच्चे को अपना माइंड फ्रेम पता होता है कि मेरे दिमाग में मैं कितना कोई भी चीज जल्दी अडेप्ट कर सकता हूँ, राइट। तो ये तरह ये जो था आज का सेशन था, बहुत इंपॉर्टेंट सेशन था, क्योंकि बच्चे इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं। बाकी एक और चीज है बच्चा, ये देखो ऐसा नहीं है कि टाइम टेबल, अब जो आप कोर्सेज जिस तरह से परचेज करते हैं उसमें भी प्रॉपर टाइम दिया जाता है, ठीक है, उसमें भी प्रॉपर बताया जाता है कि आज ये क्लास होगी, आज ये क्लास होगी, उसमें भी इस तरह से ही टाइम होता है, ठीक है। तो उसी लिए आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अड्डा 24/7 हमेशा ही आपके साथ है। और आपको मैं बैचेस के बारे में बता दूं, क्योंकि भैया आप एमसेट की तैयारी कर रहे हो, आप सीयूटी की तैयारी कर रहे हो, आप क्लैट की तैयारी कर रहे हो, तो आपको क्या करना होगा, आपको सबसे पहले जाना है अड्डा 24/7 की साइट में। और जब वहां पर आप जाते हैं तो ये ये तो नहीं आता है, ये तो अलग ही चीज आ गई। आप यहाँ पर अड्डा 24/7 सर्च करेंगे और अड्डा 24/7 की साइट खुल जाएगी। ऑल कोर्सेज में जाएंगे, क्योंकि हमको तो लॉ एंट्रेंस जाना है, तो मतलब UG and PG entrance exam, हम उसके बाद लॉ एंट्रेंस में चले जाएंगे। और CLAT, CUET, law Mahapack, SLAT, AILET, EAMCET, सबके आपके पास यहाँ पर सामने जो है वो कोर्सेज अवेलेबल है। अब आपको मान लीजिए एमसेट का पेपर क्रैक करना है, तो एमसेट के लिए five year LLB batch, three year LLB batch आपके लिए अवेलेबल आपके सामने पड़ा हुआ है। आपको पांच साल करना है, थ्री साल करना है। लेकिन अगर आपको CUET pg llb और एमसेट महापैक जो है वो भी चाहिए, सीयूटी की तैयारी और एमसेट की तैयारी साथ में चाहिए, तो वो भी आप कर सकते हो। आपको कूपन कोड जो है वो यूज करना पड़ेगा, शिखा पूरी ट्वेंटी, ठीक है, I am so sorry, पूरी ट्वेंटी नहीं, पूरी एटी आपको यूज करना पड़ेगा, ठीक है। पूरी मेरा सरनेम है और एटी जो आपको डिस्काउंट मिलेगा। तो यहां पर ये अप्लाई हो रहे होएगा होएगा बेटा, हो जाएगा, डर के आगे जीत है, तो ऐसे ही सब कुछ दिख जाता है, ठीक है। तो जब आप यहाँ पर करेंगे अप्लाई तो सीधा आपका डिस्काउंट जो एटी परसेंट हो जाता है, तो आपको ये इतना डिस्काउंट में मिल जाएगा। ठीक है, तो ऐसे ही हमारे बाकी भी क्लैट का भी मैंने आपको बता दिया कहाँ से शो होगा। महापैक जो होता है, एक हमारा लॉ, लॉ का महापैक है जिसमें जितने भी आप जो है एग्जाम्स दे रहे हो सबका ही आ जाएगा। तो ये जो था हमारा आज का सेशन था, आई होप आपको मजा आया होगा, आई होप आपको समझ में आ गई होगी चीजें, टेक्निक समझ में आ गई होगी किस तरह से हमने काम करना है। थैंक यू सो मच बच्चा, अपना प्लीज ध्यान रखिए और मोस्ट इंपॉर्टेंटली अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए। Thank you so much.